नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशान्त आप सभी का स्वागत करता हूँ बाकी टीमों के समीकरन बिगाडने की कोशिश करेगी और इसमें उसका पहला निशाना जीत के लिए विताब कोलकाता नाइट राइडर्स हो सकती है जिसके खिलाब उसे गुरुवार को दुबई में मैच खिलना है कि क्यार के 12 मैचों में 12 अंक है और उसे प्ले आफ में जग के स्थानों का निर्धारन होगा इसे ध्यान में रखते हुए केक्यार के लिए बड़े अंतर से जीत दर्च करना बेहद महत पून है केक्यार के लिए चिन्ने के खिलाब काम आसान नहीं होगा चिन्ने इन अपने पिछले मैच में रॉयल चैनले बैंगलोर को आठ विक्ट के प्रदोर्शन में भी निरंतरता का भाव है गेंदबाजों ने केक्यार के तरप से अभी तक अच्छी भूमिकानी भाई है तमिलनाडू के रहसिमाई स्पिनर वरुन चकरवर्ती प्रभावशाली रहे हैं और अपने अच्छे प्रदोर्शन के दम पर उन्होंने भारति टीटवेंटी टीम में जगा भी मिली है केक्यार के गेंदबाजों को चन्ने के बल्यबाजों के सामने किसी भी तरह की ढिलाई बरतने से बचना होगा चन्ने के बल्यबाज भी निरंतर एक जैसा प्रदोर्शन نہیں कर पाए हैं लेकिन जब इनखा दिन होता है तो किसी भी तर का मनोबल बढ़ा होगा, यूआ रितुराज गयकवर्ण ने विचले मैच में शानदार पारी खेली और कप्तान महें सिंग धोनी उनसे इसी फॉर्म की उमीद कर रहे होंगे, उनके अन्य बलेबास भी आगे आकर बड़ी पारियां खेलने पर ध्यान देंगे, तो चली संभावित प्लेइंग 11, कुलकाता नाइट एडिस की संभावित प्लेइंग 11, शुम मंगिल, राहुल तरपाथी, नितीश राना, एउन मॉर्गन, दिरेश कार्तिक, सुनील नरायन, पट कमिंस, लौकी फग्यूशन, कमलेश नागर कोटी, वरुन चकरवर्थी और प्रसि झाल